हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का KNOWLEDGE...TOP channel में। दोस्तों आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने जा रहा हूं और वो टॉपिक रहने वाला है इंडियन आर्मी में। इंडियन आर्मी में दोस्तों भर्तियां क्यों नहीं निकल रही हैं, आप देख रहे होंगे एक दो साल से भर्तियां इंडियन आर्मी में जो है नहीं आ रही है। तो इसका कारण क्या है, आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा और आपसे कुछ तथ्य आपके सामने रखूंगा जो अभी तक हमें पता लगे हैं। पहली बात दोस्तों, दोस्तों आपकी जो वैकेंसीज़ हैं जो निकलती थी हर साल, वो क्यों नहीं आ रही है, इसके पीछे आखिर रीज़न क्या है। तो दोस्तों रीज़न इसके पीछे एक यह दिया जा रहा है कि मान लीजिए दोस्तों जब हमारा कोरोना स्टार्ट हुआ था तो इंडियन आर्मी में जो भी बंदे सर्व करते हैं, यानी जो इंडियन आर्मी के पर्सनल्स होते हैं, उनको रिटायरमेंट अभी नहीं दिया गया है। यानी आप समझिएगा मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ कि उनका जो रिटायरमेंट है वो मार्च कर दिया गया है। अब समझिए दोस्तों, जो मतलब जिन्होंने, अ, जैसे सितंबर में रिटायर होना था तो उनका रिटायरमेंट मार्च कर दिया गया है। यानी आर्मी में अभी कोई भी रिटायर नहीं जा रहा है, किसी को भी जो है इंडियन आर्मी रिटायर नहीं भेज रही है। जैसे आप कह सकते हैं, जैसे सिपाही का सत्रह साल होता है, तो सिपाही का सत्रह साल है तो उसे अभी जो है रिटायर नहीं भेज दे, भेजा जा रहा है मार्च तक। कब तक दोस्तों? मार्च तक। यानी अब आप समझिए जब उन्हें रिटायर ही नहीं भेजा जाएगा तो अगर आर्मी में किसी को रिटायर ही नहीं भेजा जाएगा तो वैकेंसीज कहाँ से खाली होंगी, पहली बात तो ये समझिए आप। यानी दोस्तों जब, जब जवानों की रिटायरमेंट, ऑफिसर्स की रिटायरमेंट, जे सी ओज़ की रिटायरमेंट स्टार्ट हो जाएंगी तभी आपकी वैकेंसीज आएंगी। पहली चीज़ ये भी आप समझ लीजिए। और दोस्तों मैं दूसरा तथ्य एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रखने वाला हूँ कि मुझे एक बात यह समझ में नहीं आ रही है कि चाहे आर्मी हो, समझिएगा मैं आपको समझा रहा हूँ, चाहे एयरफोर्स हो, आर्मी हो, एयरफोर्स हो, एयरफोर्स और या चाहे नेवी हो, इन तीनों की रिक्रूटमेंट दोस्तों अभी जो है रोक के रखी गई है। अब इसके पीछे का क्या कारण हो सकता है ये तो किसी को भी नहीं पता है दोस्तों, सभी अपना अंदाज़ा ही बता रहे हैं। तो मैं तो यही कहूँगा कि हमें इन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं देना है, आपको अपने लक्ष्य, अपने फिजिकल, अपने मेहनत पे ध्यान देना है। दोस्तों आर्मी वाले बंदे रनिंग कीजिए, एयरफोर्स वाले बंदे स्टडी कीजिए, नेवी वाले बंदे स्टडी कीजिए और आपकी वैकेंसी जल्द ही ज़रूर आ जाएंगी। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ दोस्तों, फरवरी और मार्च, आप याद रखिएगा मेरी बात, फरवरी और मार्च के बीच आपकी वैकेंसीज़ कोई ना कोई हलचल आपको देखने को ज़रूर मिलेगी। ये मेरी, मेरी दोस्तों आपसे गारंटी है कि फरवरी और मार्च में आपको कुछ ना कुछ दिख जाएगा।
पहली चीज़ तो ये है दोस्तों, फरवरी और मार्च के बीच आपको कुछ देखने को मिल जाएगा। और इसका मतलब आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, आपके पास एक दो महीने का टाइम है। तो ऑल स्टेट, सभी ऑल इंडिया, मैं तो यही कहूँगा ऑल इंडिया के भाई हो जाओ तैयार, आपकी जो है वैकेंसीज जल्द ही आ जाएंगी। फरवरी, मार्च, अप्रैल, इन तीन महीनों के बीच हंड्रेड एंड वन परसेंट दोस्तों मैं आपको गारंटी देता हूँ आपकी वैकेंसी आने वाली है। आपको पॉजिटिव रहना है, निगेटिव नहीं रहना है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो और इससे कुछ मोटिवेशन मिला होगा। दोस्तों अगर आपको इंडियन आर्मी के मेडिकल, इंडियन आर्मी में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सैम्पल पेपर, और यहाँ तक कि मैंने अपने चैनल पर दोस्तों ओरिजिनल पेपर तक अपलोड किया हुआ है, तो आप मेरे चैनल को विज़िट कीजिए और देखिए और किस तरीके का पेपर आता है, कैसा मेडिकल होता है, और जो मैंने सब बताया हुआ और मेडिकल का मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है वो भी मैंने शेयर किया है। तो आप प्लीज़ चैनल को विज़िट कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ दोस्तों लाइक और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम आपको करना है, सब्सक्राइब तो प्लीज़ ज़रूर ही कर दीजिएगा मेरे भाइयों, प्लीज़। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।